Hello everyone, दीखिए अब question number 7 देखते हैं NCRT का ही दीखिए इसमें क्या कहता है? Make a diagram to show how hypermetropia is corrected देखो ये जो diagram है जिसमें hypermetropia को correct करना है तो ये आप मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हो जिसमें मैंने hypermetropia का topic कराया ठीक है? उसमें आपको बहुत अच्छे detail में समन में आ जाएगा, ठीक है? Next देखते हैं इसमें क्या कह रहा है? केते हैं तो the near point of a hypermetropic eye is 1 meter Near point है जो hypermetropic eye का वो कितना है? 1 meter देखो, near point hypermetropic का कितना है? 1 meter वैसे जो normal का होता है, वो कितना होता है? 25 centimeter clear इतनी मत? तो what is the power of the lens required to correct this defect and assume that the near point of the normal eye is 25 centimeter ठीक है? देखो, सबसे पहले थो थोड़ा सा समझते हैं hypermetropic क्या है? उससे ये question बहुत easily आपको समझ में आएगा, देखो अगर हम ये कह रहे हैं, ये diagram मैं बनाता हूँ इसका ठीक है? इस diagram में मान लो आपके पास जो object है, ठीक है? वो यहाँ पर है, कहा है object? 25 centimeter दूरी बे कितना दूरी बे? 25 centimeter दूरी बे जो normal vision होता है, उसकी बात कर रहा हूँ है, ठीक है? तो 25 centimeter दूरी है, लिपिने जो ये hypermetropic eye है, ये क्या करती है? इसको नहीं देख पाती है, क्यों नहीं देख पाती है, यहाँ से ये raise जाएंगी इस तरीके से, ये raise जा रही है, ठीक? और ये क्या करता है? इसको थोड़ा पीछे बना देता है, फोकस करके, image, retina की बजाए का मनती है, थोड़ा पीछे बनती है, ठीक है? अब इस defect को जब leverage हो रही थी न, इनको ऐसे converge करतेगा, इस तरीके से, ये converge करेगा, converge करेगा तो ये आगे further क्या होंगी, converting में जाएंगी, तो converting में जाएंगी तो ये कहाँ फोकस जाती है, retina पे, focus जाती है, समझ रहो ये बार, अब देखो जिरा, ये वली line और ये वली line, ठीक है, अब होगा ये इसको backtrace अगर हम करेंगे, यहाँ से अगर हम देखें, ये हमने इसको backtrace किया, ये वली, इनको हम ऐसे backtrace करेंगे, तो ये यहाँ focus कर रहा है, इस object की image को इसने कहाँ बनाया, इधर बनाया, इस lens ने, समझ रहे हो के नहीं आप इस बात को, ठीक है, मतलब, ये कितना distance ह मालो, one meter का, given था, the near point of hypermetropic का, ये कितना है, one meter का, तो हमने ऐसा कोई lens लगाया, जिसने की, इस object को virtually कहाँ दिखाया, one meter पे, तो आई इसको देख पाएगी, ठीक है, और इस side उसने क्या किया था, इनको, converge करती है, ये बाहर बन रही थी, रेटीना से, तो रेटीना पे आ हमने क्या किया, एक, convex lens लगाया, समझ रो, इतनी बात, मतलब, ये object मान लो, u, minus कहीं मान लो, इसको क्यों, क्योंकि ये left hand side है, इस lens से, ठीक है, और ये one meter है, इसको क्या मान लो, इस lens ने इसकी image बनाई, इस object की, तो इसको मैं V मान लेता हूँ, minus में, clear है, तो अब ये जो convex lens use हुआ, हमसे वो क्या पूछ रहा है, कितनी power का है, तो फिर वह ही है, बस u और v पता चल लिया हमें, तो f निकाल तो f निकालने के बाद, power भी निकल दाएगी, ठीक है, तो देख लो, solution में, इतनी बात समझ में आई कि नहीं कि ये होता क्या है, यहाँ system, ठीक है, देखो, u ह हमें पता है, v पता है, तो f निकालना है, तो formula हमें पता है, 1 by f, इस गल्डू में, 1 by v, minus 1 by u, देखो, एक चीज़ है, इसमें, यहाँ meter में है, यहाँ centimeter में है, तो सबसे पहले, इस centimeter को meter में convert कर दो, जब मैं इसको convert करूँगा, तो 25 by 100 हो जाएगा, यह, meter में, और, बस ऐसी 1 by 1, और, minus minus plus 100 upon 25, LCM ले लो, 25, इधर 25 आजाएगा, और, plus 100, और, यह, minus का, ठीक है, समझे रहो नहीं, minus का 25, और, यह, plus का 100, तो, यह, कितना आजाएगा, answer 75 upon 25, किसकी value है, यह, 1 by f की, और, इसको फर्दर सौद करेंगे, तो, 25, 3 दा, 75, तो, 1 by f कितना आ गया, 3 by 1, तो, f कितना आ जाएगा, 1 by 3, किसमे, मीटर में, clear है, इतनी बाद, focal length निकल गया है, तो, power भी निकाल सकते हो, power का formula का होता है, 1 by f, तो, 1 upon मे, f कितना है, 1 by 3, तो, 3 उपर जला गया, ठीक है, तो, यह, कितना answer आ गया, 3, diopter answer आपके है, हमारे पास, कितनी power का length चाहिए 3, कितनी बास, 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 कितनी बास